हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे यूपी टेट के इम्पोर्टेंट टॉपिक की। तो Micro Teaching की बात करेंगे। ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये CTET UPTET में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम Micro Teaching को हिंदी में क्या बोलते हैं। Micro Teaching को सूक्ष्म शिक्षण बोलते हैं। Micro Teaching को हिंदी में सूक्ष्म शिक्षण बोलते हैं। अब बात करते हैं कि Micro Teaching की शुरुआत किसने किया था और कब किया था और कहाँ पे किया था। तो देखिए, Micro Teaching की जो शुरुआत की गई थी वो एलन के द्वारा की गई थी। और कब किया गया था तो 1963 में। और कहाँ पे किया गया था तो यूएसए में किया गया था। ये इससे तीन क्वेश्चन आपके बन सकते हैं कि डायरेक्ट यूपी टेट में तीन क्वेश्चन इससे बन सकते हैं कि Micro Teaching की शुरुआत किसने किया है तो एलन ने। और इस Micro Teaching का जो कब इसको शुरुआत किया गया था तो 1963 में किया गया था। और कहाँ पे शुरुआत किया गया था Micro Teaching को तो यूएसए में। इससे आपके तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। उसके बाद देखिए, इसकी खोज एलन के साथ और एलन के साथ साथ और कौन लोग इसमें शामिल थे तो किथ एचसिन और आर एन वुस। उसके बाद देखिए यहाँ पे अकॉर्डिंग टू एलन, एलन के अनुसार देखिए इन्होंने Micro Teaching के बारे में क्या बोले थे तो micro teaching is scale down teaching in counter in class size and time. यहाँ पे जो स्केल डाउन का मीन्स है वो क्या होता है कि जो आपकी नॉर्मल क्लास होती है तो जो Micro Teaching में क्लास होगी वहाँ पे उसको छोटे साइज में किया जाता है और वहाँ पे जो बच्चे होंगे वो भी कम रखे जाते हैं। नॉर्मल क्लास के हिसाब से जो बच्चे होते हैं वहाँ पे कम रखे जाते हैं और उनकी जो टाइमिंग होती है उसको भी कम किया जाता है Micro Teaching में। Micro Teaching को आप प्री सर्विस टीचिंग भी बोल सकते हैं। ये होता क्या है कि जैसे आपने देखा होगा बीएड बीटीसी जो लोग भी कर रहे होंगे तो वहाँ पे उनकी एक महीने की टीचिंग लगती है। टीचर बनने से पहले उनकी टीचिंग लगती है, उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि बच्चों को कैसे पढ़ाना है, कैसे टीचिंग उनको दी जाती है। उसी को क्या बोलते हैं आप, Micro Teaching बोलते हैं। प्री सर्विस टीचिंग होता है ये। स्केल डाउन का मीन्स क्या है कि यहाँ पे छोटे साइज में और कम समय में बच्चों को शिक्षा दी जाती है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर इंडिया की बात की जाए तो Micro Teaching 1967 में डी डी तिवारी के द्वारा यूज किया गया था।
यहाँ पे अगर हम इंडिया यूएसए की बात करें तो एलन के द्वारा इसको लाया गया था Micro Teaching को, और यूज किसने किया है सबसे पहले, अगर इंडिया की बात करें हम, इंडिया में अगर बात किया जाए कि सबसे पहले किसने यूज किया था तो डी डी तिवारी ने। ये भी क्वेश्चन आपका एक नंबर में पूछ सकता है। और कहाँ पे, इंडिया में, तो इलाहाबाद में। उसके बाद देखिए यहाँ पे features of micro teaching, micro teaching की विशेषता की हम बात करेंगे। तो यहाँ पे जो फर्स्ट पॉइंट है हमारा, देखिए क्या है, यह एक व्यक्ति प्रशिक्षण विधि है। जो Micro Teaching है यह एक व्यक्ति द्वारा प्रशिक्षण विधि कहलाती है, ये ट्रेनिंग मेथड कहलाता है ये आपका Micro Teaching. इसमें शिक्षण पाँच से दस मिनट का होता है। जो Micro Teaching होता है वो इसमें जो टीचिंग कराई जाती है वो पाँच से दस मिनट का होता है। उसके बाद पाठ पढ़ाने का फीडबैक साथ-साथ में किया जाता है। Micro Teaching में जो भी, जो भी टॉपिक हम पढ़ाते हैं तो उसका साथ-साथ में फीडबैक भी लेते हैं। एक बार में एक ही शिक्षण कौशल के विकास का अभ्यास कराया जाता है। इसका मीन्स क्या है कि Micro Teaching में एक बार में एक ही स्किल की हम बात करते हैं, एक ही स्किल का अभ्यास कराते हैं। उसके बाद देखिए Micro Teaching साइकिल, इसकी बात करते हैं। Micro Teaching साइकिल की बात करेंगे, सूक्ष्म शिक्षण चक्र। इसके छह स्टेप हैं, Micro Teaching के छह स्टेप हैं। जो Micro Teaching साइकिल के छह स्टेप हैं। देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्या है, प्लानिंग, पाठ योजना या नियोजन। जो भी टॉपिक हमें पढ़ाना रहता है तो उसका पहले हम प्लानिंग करते हैं। उसके बाद टीचिंग कितने मिनट का होता है, आपका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है यूपी टेट में। तो Micro Teaching छः मिनट की होती है, जो उसमें पहले तो हम प्लानिंग करेंगे, उसके बाद जो टीचिंग हम कराते हैं वो छः मिनट का रखा जाता है। उसके बाद यहाँ पे जो फीडबैक होगा, प्रतिपुष्टि, ये आपका छः मिनट का होगा। छः मिनट टीचिंग कराएँगे, उसके बाद फीडबैक लेंगे छः मिनट का। उसके बाद यहाँ पे फिर से रीप्लानिंग होती है। उसके बाद फिर से जो भी चीज़ें हमें पढ़ानी होगी उसका फिर से रीप्लानिंग करेंगे। वो कितना होगा, टाइमिंग उसका कितना है रीप्लानिंग का, तो बारह मिनट है। उसके बाद रीटीचिंग, जब रीप्लानिंग कर लेंगे तो उसके बाद फिर से जो भी हम प्लानिंग किए रहेंगे जो भी टॉपिक का, उसको हम फिर से पढ़ाएंगे, रीटीचिंग कराएंगे, तो वो कितना होगा आपका टाइम जो होगा छः मिनट का वो होगा रीटीचिंग का। उसके बाद फिर से आपका रीफीडबैक आएगा।
वो कितना होगा, उसकी टाइमिंग तो वो छः मिनट रखी गई है। अगर टोटल की बात करें Micro Teaching की तो कितना होता है, टोटल टाइम पीरियड कितना होता है, छत्तीस मिनट होता है। ये डायरेक्ट आपका क्वेश्चन में पूछ सकता है कि Micro Teaching का जो टाइम पीरियड होता है टोटल, वो छत्तीस मिनट का होता है। और अगर ऐसे भी डायरेक्ट आपका क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो टीचिंग होती है Micro Teaching वो छः मिनट की होती है, फीडबैक छः मिनट का होता है और रीप्लानिंग जो होती है उसका टाइमिंग कितना होता है, बारह मिनट होता है। री टीचिंग कितना होता है तो छः मिनट होता है। उसके बाद री फीडबैक ये भी आपका छः मिनट होता है। तो टोटल को जब आप ऐड करोगे तो टोटल आपका निकल के आएगा छत्तीस मिनट। ये ऐसे साइकिल चलती रहती है। देखिए यहाँ पे पहले प्लानिंग करेंगे, उसके बाद टीचिंग, फिर फीडबैक, फीडबैक उसके बाद क्या आएगा, फिर से रीप्लानिंग करेंगे, उसके बाद रीटीचिंग, फिर रीफीडबैक। कि मतलब इसका क्या है कि जो भी चीज़ें हम पढ़ाएंगे क्लास में तो उसका फीडबैक भी साथ-साथ चलता रहता है। यही आपका क्या कहलाता है, Micro Teaching साइकिल कहलाता है। यहाँ पे आप कॉपी में नोट डाउन भी कर सकते हो या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे आपके। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट रहेगा लेक्चर वो रहेगा टीचिंग एड्स। जो टॉपिक हमारा रहेगा वो रहेगा टीचिंग एड्स के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक था यहीं पे समाप्त होता है। Thank you.